नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं RanBhoomi maths में। दोस्तों आज मैं Reasoning का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर लेकर आया हूं जिसका नाम है रैंकिंग। रैंकिंग यानी पदानुक्रम, यानी किस प्रकार से लोग आगे पीछे बैठते हैं। इसमें आपको दोस्तों तीन चार तरीके के वैरायटीज़ हैं, टाइप है, जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में कोशिश करूंगा कम से कम आपको तीन से चार वैरायटी के क्वेश्चंस करा सकूं। तो आइए दोस्तों, इसके पहले मैं कुछ बेसिक्स आपसे डिस्कस करता हूं, क्योंकि दोस्तों बेसिक के बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो आइए दोस्तों, रैंकिंग में क्या होता है दोस्तों, मतलब इसमें आपको या तो दो तरीके से सवाल पहले पूछे जाते हैं, या तो आपको पूछा जाएगा बाएं और दाएं से, या आपको पूछा जाएगा दोस्तों ऊपर या नीचे। तो दोस्तों देखिए, बाएं दाएं ऊपर नीचे, ये जो दो तरीके के क्वेश्चन है, इन दोनों का मेथड मैं आपको बिल्कुल सेम मेथड से ही बताऊंगा। इसमें आपको कुछ भी नया नहीं करना, बिल्कुल सेम मेथड से ही बताऊंगा कि जब आपको पोजीशन किसी का बाएं से दाएं दिया जाए या दाएं बाएं दिया जाए या ऊपर नीचे, दोनों को बिल्कुल बाएं दाएं ही मानकर बनाएंगे दोस्तों, और कुछ भी नहीं करना है। ये भी इंपॉर्टेंट एक नंबर वन लॉजिक है दोस्तों, इससे ही बिल्कुल आपको एक क्वेश्चन आता है। तो देखिए दोस्तों, मैं अगर मान लीजिए मैं आपसे एक सवाल करूं, यदि राम बाएं से नौवें स्थान पर है, बायां लेफ्ट हैंड इधर राइट हैंड उधर, या आप उसको उल्टा भी मान सकते हैं, आपकी मर्जी। देखिए दोस्तों, मैं सवाल आपको एक डेमो दिखा रहा हूं। मान लीजिए कि यदि राम बाएं से नौवें स्थान पर है और राम दाएं से अगर मैं राम को गिनूं तो पंद्रहवें स्थान पर आ रहे हैं, तो पूछा जाएगा, देखिए बाएं और दाएं जब आपको पोजीशन दे दिया गया तो आपसे टोटल पूछा जाएगा कि कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। तो कुल कितने विद्यार्थी निकालने के लिए क्या करना है दोस्तों, बिल्कुल एक सिंपल सी मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ, कुछ नहीं करिए, लेफ्ट और राइट पोजीशन को जोड़ दीजिए और ऑलवेज उसमें से एक माइनस कर दीजिए। ये आपका बहुत ही बेहतरीन ट्रिक हो जाएगा दोस्तों। जैसे देखिए लेफ्ट से राम की स्थिति है नौ और राइट से राम की स्थिति है पंद्रह, तो मैंने जोड़ दिया और एक माइनस कर दिया, तो नौ पाँच चौदह, चौबीस में से एक गए तेईस। तो देखिए ये आ गए आपके कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या। यही अगर मान लीजिए ऊपर और नीचे से बोला जाता कि यदि राम की क्रमांक यानी रोल नंबर ऊपर से नौवें स्थान पर है और नीचे से पंद्रहवें स्थान पर है, तो बताएं कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। उसमें भी आपको यही करना था दोस्तों। यहाँ ऊपर नीचे बोलेगा तो भी मैं उसे लेफ्ट राइट ही पकड़ सकता हूँ दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ आप कर सकते थे ऊपर से नौ नीचे से पंद्रह और एक घटा दे जोड़ करके, तो टोटल बच्चों की संख्या आ जाती तेईस। तो ये बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट है दोस्तों। इसी कंसेप्ट को मैं चेंज कर करके कर करके हाई लेवल तक के क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल आसानी से आज इस वीडियो में समझा दूंगा, ताकि आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए। तो आइए दोस्तों, ये बेसिक सा कंसेप्ट है, इसे अच्छे से ध्यान से समझ लें। इसके बाद मैं आपको अब डायरेक्ट क्वेश्चन पर ले चलता हूँ।
अब देखिए दोस्तों, डायरेक्ट क्वेश्चन पर आते हैं, बिल्कुल बेसिक से शुरू करता हूं। क्वेश्चन नंबर वन आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कि एक क्लास में रमेश बाएं से दसवें तथा दाएं से पंद्रहवें स्थान पर है, तो बताएं कि कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। तो देखिए दोस्तों, ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है और ऐसा नहीं है कि ये एग्जाम में नहीं आता है दोस्तों, ये भी एग्जाम में आता है दोस्तों। तो बिल्कुल बेसिक से समझिए, जब भी आपको कुल विद्यार्थियों की संख्या पूछी जाए तो एकदम जो अभी मैंने आपको बेसिक कंसेप्ट में फॉर्मूला बताया, टोटल इक्वल टू याद रखें left plus right minus one, याद रखिएगा दोस्तों। इसी फॉर्मूले से मैं अभी आपको चार तरीके के मैं इसे सॉल्व करना सिखाऊंगा रीजनिंग। देखिए total, T for total, total का मतलब कुल बराबर लेफ्ट प्लस राइट की पोजीशन माइनस वन, या ऊपर नीचे रहेगा तो up plus down minus one, बात एक ही है दोस्तों। अब बस इसमें आपको बिठा देना दोस्तों, और इसे अगर आप अच्छे से समझ लेंगे दोस्तों तो फिर आप क्वेश्चन देखकर भरबली दोस्तों चुटकियों में आंसर करेंगे, आपको पता ही नहीं रहेगा कि आपने भरबली बना दिया और आपका आंसर भी आ जाएगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, एक क्लास में रमेश बाएं से दसवें स्थान पर है, लिख दीजिए यहाँ दस। दाएं से कितना स्थान है दोस्तों, पंद्रह है, तो जोड़ दीजिए यहाँ पर पंद्रह। और अब क्या करना आपको, वन माइनस कर देना। तो देखिए कितना हो गया, दस और पंद्रह पच्चीस, पच्चीस में से एक गए चौबीस, यानी हमें पता चल गया कि कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं दोस्तों, चौबीस विद्यार्थी हैं। यहाँ तक आ गई दोस्तों बात समझ में। अब देखिए दोस्तों, यहाँ से कंसेप्ट क्या जनरेट हुआ कि बाएं और दाएं पोजीशन को हमें जोड़ना है और जब भी कुल पूछे तो हमें एक घटाना है। अब मेरे बहुत सारे बच्चों और व्यूअर्स को ये मन में शंका हो रही होगी कि ये वन क्यों घटा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, ये एक कक्षा में बात की जा रही है रमेश की, और रमेश को एक बार मैं बाएं से गिन रहा हूं और एक बार दाएं से गिन रहा हूं, यानी रमेश को हमने कितनी बारी गिना, दो बार। तो रमेश तो है भैया एक ही, तो इसे आपने दो बार काउंट किया है तो एक बार तो आपको घटाना जरूरी है ना दोस्तों। आ गई दोस्तों बात समझ में, इसलिए हमने इसे यहाँ पर माइनस किया है। आइए दोस्तों एक क्वेश्चन और देखते हैं। दिया गया है एक कक्षा में रमेश का क्रमांक ऊपर से बीसवां है। अब देखिए दोस्तों, ऊपर नीचे की बात हो रही है, घबराना नहीं है, बिल्कुल लेफ्ट राइट ही मान के बनाएंगे। लीजिए फॉर्मूला मैं आपको यहाँ पर लेफ्ट राइट ही लिखता हूँ ताकि इतना आपको याद करने में दिक्कत ना हो। एक कक्षा में रमेश का क्रमांक ऊपर से बीसवां और नीचे से पैंतीसवां है। तो देखिए दोस्तों, ऊपर से कितना है बीस, तो बैठा लीजिए, लेफ्ट में बैठा दो, और राइट में क्या करो, पैंतीस है तो पैंतीस कर दो, यानी दोनों को ऐड करके एक घटा दो। कितने हो गए दोस्तों, तीस और बीस पचास, पाँच पचपन, पचपन में से एक गए हो गए चौवन। तो देखिए दोस्तों कुल कितने विद्यार्थी आ गए आपके, चौवन आ गए ना दोस्तों। तो देखिए चुटकियों में हमने इसे सॉल्व कर दिया। तो देखिए दोस्तों समझ में आ रहा है बिल्कुल, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रही होगी। अब मैं धीरे धीरे आपको दूसरे टाइप की, ये एक दो क्वेश्चन काफ़ी है दोस्तों एक टाइप को समझने के लिए। आइए चलते हैं दूसरे टाइप की ओर।
देखिए दोस्तों, दो क्वेश्चन एक टाइप के थे, अब इसी में दूसरा टाइप है, टाइप वो वन का ही एक पार्ट है, मगर ये क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछा गया। एक कक्षा में पूछा गया है, एक क्लास में रीना बाएं से पैंतीसवें स्थान पर है। कितने स्थान पर? बाएं से पैंतीसवें, यानी लेफ्ट पोजीशन आपको दिया गया है। और कहा गया है कि कुल कितने विद्यार्थी हैं दोस्तों? पचास, यानी टोटल आपको दे दिया है दोस्तों, टोटल टी फॉर टोटल। तो पूछा गया रीना का दाएं से स्थान क्या, दाएं यानी राइट पोजीशन पूछा गया। तो देखिए एल आर टी वाला ही तो है दोस्तों, तो टी बराबर क्या होगा, L plus R minus one, यही ना फॉर्मूला है। टोटल आपको देखिए यहाँ पर दिया गया कितना दोस्तों, पचास बिठा दीजिए। लेफ्ट की पोजीशन आपको दी गई है पैंतीस बिठा दीजिए, और राइट की पोजीशन पूछी गई है तो राइट को राइट ही रहने दे। देखिए ये घट जाएंगे, हो जाएंगे सोलह, यानी रीना का दोस्तों दाहिने तरफ से पोजीशन क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, ये तो मैं उन सभी को समझा रहा हूं जिनको बिल्कुल भी बेसिक ज्ञान नहीं है, तो मैं ये बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला उनके लिए ये बनाकर लाया हूं, इससे आप समझ सकते हैं। अब जैसे ही आप इस वीडियो को देख के समझ जाए दोस्तों, तो मैं आपको एक और कंसेप्ट आपके दिमाग में डालना चाहूँगा कि देखिए दोस्तों, जब भी लेफ्ट या राइट वाली पोजीशन पूछी जाएगी ना, आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, इन दोनों को घटा करके एक जोड़ दीजिए। तो देखिए पचास में से पैंतीस गए, कितने हो गए दोस्तों, पंद्रह, और राइट से गिनना है मानी एक ही शख्स को हमें दोबारा दाएं तरफ से गिनना है, तो एक बार और ऐड करेंगे। तो देखिए पचास में से पैंतीस घटा दीजिए, कितने हो गए दोस्तों, पंद्रह, और एक ऐड कर दीजिए, देखिए हो गया सोलह। तो देखिए दोस्तों, तो ये वही चीज़ है, बस मैं ये लिखने के लिए भी आपको देना नहीं चाहता हूँ एग्जाम में, बिना पेन और पेपर के आप इसे बना सकें। आ गई दोस्तों बात समझ में? तो देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल बेसिक ज्ञान था। अब आपको क्या करना है दोस्तों, आइए मैं आपको ले चलता हूं सबसे इंपॉर्टेंट टाइप की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर एंड फाइव, जो अभी परीक्षा में आज के डेट में सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है। देखिए दोस्तों, सबसे ज़बरदस्त क्वेश्चन बोर्ड पर जो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, स्क्रीन पर अपने क्वेश्चन देख के ही लग रहा होगा कि बहुत दमदार है दोस्तों, और देखने में भी काफ़ी बड़ा लग रहा होगा। तो बच्चे तो आधे तो इसे क्वेश्चन एग्जाम में देख के ही घबरा जाते हैं, मगर दोस्तों आज, जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा टेक्निक बताऊंगा दोस्तों कि जिस तरह से अभी शुरू के आपने तीन चार क्वेश्चन जो वर्बली सॉल्व करने का टेक्निक बताया, इसे भी आप वैसे ही करेंगे, परीक्षा में कोई भी डर नहीं रहेगा। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले क्वेश्चन को हम अच्छे से पढ़ते हैं। तो देखिए कहा गया, रीता और मोनिका क्रमशः दाईं ओर से नौवें तथा बाईं ओर से दसवें स्थान पर है। दोस्तों बस यहीं से आपको सवाल बनाना है। रीता और मोनिका दाईं ओर से नौवें और बाईं ओर से दसवें, यानी देखिए एक लड़की है रीता मैं इसे राइट हैंड लिख दे रहा हूँ, ये हमारा राइट हैंड है, तो राइट हैंड की तरफ से लिख रहा हूँ कि रीता जो है दाईं ओर से कितने स्थान पर है, नौवें स्थान पर है। बिल्कुल जैसे लिख रहा हूँ समझिएगा, फिर भरवली बनाइएगा दोस्तों, इससे आसान तरीका नहीं मिलेगा। तो देखिए रीता दाईं ओर से नौवें स्थान पर है तथा मोनिका जो उसकी एक फ्रेंड है, सहेली है, वो बाएं ओर से कितने स्थान पर है, दसवें स्थान पर है। आगे दोस्तों बात समझ में? यदि ये आपस में अपना स्थान बदल ले, अब देखिए दोस्तों आपस में स्थान बदल ले, क्लासरूम की बातें याद आ रही हैं, हम लोग अपने टाइम में भी करते थे कि हम जिस बेंच पे बैठते थे ना दोस्तों, तो जब मास्टर आते थे, मास्टर जी जब हमारे कक्षा में प्रवेश करते थे, उनके आने से पहले हम लोग आपस में ना रैंडमली बैठ जाते थे, माने जिसकी जहां इच्छा हो उसके जाकर बेंच में बैठ जाते थे। तो यही है, आपस में स्थान बदल लेते हैं। अब क्या हुआ, मास्टर जी कक्षा में आए तो री, रीता क्या आ गई, मोनिका के जगह पे आ गई, और मोनिका कहाँ पर आ गई, रीता के जगह पे आ गई। इतनी सी बात क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है? आपस में स्थान बदल लेना यानी कि ये उसके जगह पे चली गई और रीता मोनिका के जगह पे चली आई। अब अब तो जो देखिए पोजीशन में जरूर चेंजेस आएगा, तो यहाँ दे रहा है रीता और मोनिका आपस में स्थान बदल ले तो रीता और मोनिका क्रमशः दाईं ओर से सत्रह। तो देखिए रीता क्या हो गई, अब देखिए फिर से राइट हैंड साइड से कितने नंबर पे आ गई दोस्तों, सत्रह नंबर पे आ गई। बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट के साथ सिखाऊंगा दोस्तों, आ गई। और बाईं ओर से मोनिका अठारह स्थान पे चली गई, यानी ये जो मोनिका है यही मोनिका अब बाईं ओर से कितने नंबर पे आ गई दोस्तों, अठारह नंबर पे आ गई। देखिए दोस्तों क्लियर है, मैं यहाँ मोनिका इसे इंडिकेट कर रहा हूँ। तो रीता आ गई सत्रहवें स्थान पर दाईं ओर से और मोनिका आ गई अठारहवें स्थान पर। अब दोस्तों पूछा जा रहा है कि बताएं कि कक्षा में कुल कितनी लड़कियां हैं। तो देखिए दोस्तों ये तो बेसिक कंसेप्ट था, पहले मैंने पहला पोजीशन लिखा रीता दाएं से नौ, मोनिका बाएं से दस, आपस में स्थान बदल लिया उन्होंने तो नाम को मैंने इंटरचेंज कर दिया, एक्सचेंज कर दिया, रीता यहाँ आ गई, मोनिका यहाँ आ गई, पोजीशन को भी मैंने लिख दिया। अब दोस्तों क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है, हमें सिर्फ निकालना है कि इनके बीच में कुल कितनी लड़कियां हैं, बस तीनों को ऐड कर देंगे दोस्तों, आ जाएगा आंसर। तो ये बीच में कुल कितनी लड़कियां, ये आप कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, रीता एक बार नौ थी दाहिने तरफ से, तो रीता अगली बार दाहिने तरफ से कितने नंबर पे है, सत्रह। तो क्या मैं रीता को रीता से अगर मैं माइनस कर दूं, यानी मैं देखिए सत्रह में से नौ घटा दूं तो कितने आ गए दोस्तों, आठ आ गई दोस्तों, बात समझ में, आठ आ गई। यानी तो इसमें, इसमें रीता तो दोनों बार काउंट हुई है, अब मैं अगर इसमें से एक घटा दूं तो आ जाता है सात।
यानी कि मोनिका और रीता के बीच में कुल कितनी बच्चियां बैठी हुई हैं, तो आपका आंसर होगा सेवन। तो सात बैठे हैं और मोनिका बाएं से दस है, रीता दाएं से नौ है, तो क्या मैं इन सबको अगर ऐड कर दूं तो क्या हमें कुल बच्चे नहीं मिल जाएंगे? बिल्कुल मिल जाएंगे दोस्तों। देखिए दस और सात सत्रह, सत्रह और नौ ऐड कर दीजिए, टोटल हो गए छब्बीस। यानी कक्षा में कुल कितनी बच्चियां थी दोस्तों? छब्बीस। यही बीच में कुल कितने विद्यार्थी होंगे, यही निकालना आपके लिए सबसे ज़रूरी है। अब तो ये देखिए मैंने रीता और रीता से बनाया इसी सवाल को, इसी सवाल को देखिए मैं मोनिका और मोनिका के नए पोजीशन से भी बना सकता हूं। देखिए दस और नौ तो हमें पता उन्नीस, पहले मोनिका थी बाएं से दसवें स्थान पर और अब है अठारहवें स्थान पर, घटा दीजिए ना भैया, तो अठारह में से दस गए आठ और दोनों मोनिका है तो एक और माइनस करिए, देखिए आ गए सात। वही चीज आया ना दोस्तों, दस और सात सत्रह, सत्रह और नौ छब्बीस। तो इसे अब आप भरबली कैसे बनाएंगे दोस्तों, तो सेट कर लीजिए, शुरुआती पोजीशन को आप ऐड कर लीजिए, दस और नौ उन्नीस। क्लियर है दोस्तों। अब आप देखिए, हो सकता है यहाँ आपको दोनों का पोजीशन दिया गया है, कभी-कभी एग्जाम में किसी एक का पोजीशन दिया जाता है और हमें सिर्फ एक का ही नया पोजीशन चाहिए। तो मान लीजिए मोनिका सत्रह है तो सत्रह है, पहले थी नौ पे घटा दीजिए, सत्रह में से नौ गया आठ, आठ में से फिर एक घटा दीजिए, कितना हो गया दोस्तों सात, और इधर दस और नौ उन्नीस था और सात जोड़ दीजिए छब्बीस हो गया दोस्तों, पाँच सेकंड भी नहीं लगा। ये इतना बड़ा ड्रामा किया, इतना बड़ा क्वेश्चन लिखा दोस्तों, परीक्षा में डर लग जाता है बच्चों को। समझ में आ गया दोस्तों। आइए एक क्वेश्चन और कराता हूं आपको दोस्तों। आइए दोस्तों, तो देखिए उसी से मिलता जुलता एक क्वेश्चन है दोस्तों, और ये सभी एग्जाम में आए हुए हैं दोस्तों, इस टाइप के पूछे जाते हैं। देखिए फिर से कहा गया है अशोक दाएं से सातवें स्थान पर है, यानी अशोक एक लड़का है जो दाएं से राइट हैंड साइड से कितने नंबर पे है, सातवें, तथा कबीर बाएं से दसवें स्थान पर है। कबीर एक लड़का है जो बाएं से कितने स्थान पर है, दसवें स्थान पर है। अब कहा गया है ये अपना स्थान आपस में अदल बदल कर लेते हैं। तो मान लीजिए कबीर के जगह आ गया अशोक, मान लीजिए अशोक, सॉरी मैंने आर लिख दिया, ये होगा अशोक, और अशोक के जगह कौन आ गया दोस्तों, कबीर आ गया। ये आपस में अपना स्थान बदल लिए दोस्तों। अब कहा गया है कि बदल ले तब अशोक दाएं से सोलहवें स्थान पर आ जाता है, यानी ये जो अशोक है ये दाएं से कितने स्थान पर आ गया दोस्तों, सोलहवें स्थान पर। देखिए समझ में आ रहा है, मैंने अभी आपको बताया था ना पिछले क्वेश्चन में कि यहाँ दोनों का नया पोजीशन दे दिया है, मगर परीक्षा में ज़्यादातर किसी एक का पोजीशन देता है और हमें दोस्तों किसी एक व्यक्ति का ही पोजीशन चाहिए, दस जन का नहीं चाहिए। तो देखिए दोस्तों इधर से हो गया आपका कबीर दस और इधर से दाएं से अशोक हो गए सात और अशोक का नया पोजीशन दाएं से हो गया सोलह। क्या करना है दोस्तों, अभी बताया ना बीच में कितने बच्चे हैं उसे सिर्फ निकालना है। तो सोलह है अशोक का नया पोजीशन, पहले था सात, घटा दीजिए, नौ हो गया। अशोक यहाँ भी है, अशोक यहाँ भी है, तो एक आदमी दो दो बार तो नहीं गिनेंगे दोस्तों, तो एक घटा दीजिए, यानी हो गए आठ। तो देखिए दस और आठ अठारह, अठारह और सात पच्चीस। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा टोटल ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स। समझ में आई दोस्तों, कुल छात्र पूछा गया है ना, क्लियर है। तो देखिए दोस्तों आप भरबली से बना दो, देखो कैसे बनाओगे, दस और सात सत्रह जोड़ दो, और जो दोनों का पोजीशन दिया गया है किसी एक ही इंसान का, उसे घटा करके उसमें एक और घटा दो। तो दस और सात सत्रह, सात और सोलह में से सात गए कितने होंगे दोस्तों, नौ, नौ में से एक गया आठ, कितना हो गया सत्रह आठ पच्चीस। तो देखा दोस्तों हमने इसे कितनी आसानी से सॉल्व कर दिया। आइए एक टाइप में आपको और दिखाता हूं दोस्तों। देखिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है दोस्तों, उसको आप बस आसानी से समझें कि 16 लड़कियों की एक पंक्ति है दोस्तों, लड़कियों की एक लाइन है जिसमें कुल कितनी लड़कियां हैं, 16। जब हेमा को दो स्थान बाएं खिसकाया जाता है, यानी दोस्तों हेमा नाम की एक कोई लड़की होगी, कुल लड़कियां कितनी है 16, 16 में हेमा कहीं किसी स्थान पर खड़ी है, मगर कहा जा रहा है जब हेमा को बाएं की तरफ दो स्थान और खिसकाया जाए तो वह बाएं सिरे से सातवें स्थान पर हो जाती है। मान लीजिए दोस्तों यहाँ एक लड़की है और उसका बोला जा रहा है कि उसे दो स्थान बाएं तरफ खिसकाने से वो कितने नंबर पे आ जा रही, सात। तो क्या इससे हमें ये नहीं पता चलता कि यानी वो दो स्थान और आगे की ओर खड़ी थी? आ गई दोस्तों बात समझ में। अभी अगर वो लड़की हेमा दो स्थान खिसकाने पर यहाँ खड़ी है और बाएं से गिनने पर हमें कितना नंबर आ रहा है दोस्तों, बाएं से अगर मैं गिनूं तो सातवें स्थान पर, यानी वो पहले यहाँ पर खड़ी होगी, यानी आठ नौ, यानी वो पहले का उसका पोजीशन क्या होगा, बाएं से नवा होना चाहिए। क्लियर है दोस्तों, ये तो इसी से समझ में आ गया। अच्छा, तो पहले दाएं सिरे से उसकी क्या स्थिति थी, देखिए दोस्तों ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पहले इसे ध्यान दीजिएगा, पहले पूछा जा रहा है तो हमें यानी पहले का बाएं का पोजीशन ज्ञात करना होगा। अगर अभी वो सात है, दो स्थान बाएं खिसकाने के बाद अगर न खिसकाएं तो यानी वो और नौ नंबर पे होती दोस्तों, यानी उसका पहले का बाएं तरफ से पोजीशन हमें पता चल गया ना दोस्तों कितना होगा, नौ। तो अब हमारे पास और दाएं तरफ और कुल कितने बच्चे हैं, लड़कियां हैं सोलह, तो हमें पता है सोलह में से नौ घटा देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा, सात। और मैंने अभी आपको पहले क्वेश्चन में बताया था कि दाएं बाएं जब भी पूछेगा तो टोटल में एक जोड़ दीजिएगा, तो कितना हो गया सात और एक आठ, यानी हेमा की दाएं से पहले की स्थिति क्या होगी दोस्तों, आठवें नंबर पर होगी। आ गई दोस्तों बात समझ में।
बहुत ही बेसिक टेक्निक से मैंने आपको बताया दोस्तों, समझाया है, चुटकियों में बनाना सिखाया है दोस्तों। तो मैं आशा करता हूं कि मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा दोस्तों। ज़रूर अगर पसंद आए दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। अपने वैल्यूएबल कमेंट्स में भी, भी दें आप कि आपको और किस किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए। अगर आप मुझे सजेस्ट करें तो मैं और आपको बेहतर तरीके से वीडियो बना करके आपको समझाने का प्रयास करूंगा। तो दोस्तों आप सभी का प्यार भरपूर मिल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों। बस ऐसे ही मेरे RanBhoomi maths चैनल से जुड़े रहें दोस्तों। बिल्कुल एग्जाम में गर्दा उड़ा देंगे दोस्तों, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन नए वीडियो, नए कॉन्सेप्ट, नए लॉजिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।